एमाई रूम का ओफिसियल अपडेट आ चुका है 20 प्लस डिवाइसेज के लिए और फिलाल मैं आप इसे यूज करा हूँ अपने रेड्मी के नोट 7 प्रो डिवाइस के अंदर और रेड्मी के नोट 5 प्रो डिवाइस के अंदर जो के एक एंड्राइड 10 के उपर बेस्ट है तो इस वीडियो मैं आपको complete detail देने वाला हूँ के Android 5 वाले डिवाइसेज के लिए और साथ साथ इंडराइड 10 वाले डिवाइसेज के लिए क्या-क्या चेंज देखने को मिल जाता है और साथ साथ इनकी डिवाइसों को ये support करता है तो complete detail आपको इस वीडियो में मिलने वा Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में बात करने वाले MIY12 के फर्स्ट MI Room के अपडेट के बारे में जो की Build No. 20.5.14 के साथ आता है और अभी फिलाल मैं 2 डिवाइस के अंदर यूज कर रहा हूँ बट Supportable device के लिष्ट भी में आपको सो करने वाला हूँ जहाँ पर आप देख साते हो कि आपको देखनी को मिलता है 20.5.14 जो कि MIY12 है और पूरे specs आपको यहाँ पर जो नजर आ जाते हैं अगर हमें इसके All specs के और बात करें और Security Patches वगएरा कि आपको देखनी को मिल जाता है Redmi के Note 5 Pro device के लिए Security Patch latest जो कि 2025 का है जबकि वहीं पर हमारे Redmi के Note 7 Pro के लिए 24.1 का जो कि यहाँ पर 1 month old है हमारे Redmi के Note 7 Pro device के लिए और Redmi का Note 5 Pro हमें सहीं आगे रहता है Security Patch के मामले में तो हर एक device को अलग लग Security Patch देखनी को मिल सकता है किसी को 1 month old तो किसी को जो बिलकुली latest तो यह device के उपर depend करेगा वहीं पर जो यह Android Pie के उपर run कर रहा है यानि आपको पहले से Android Pie था तो आपको Pie ही मिला है 10 नहीं मिला है जबकि Redmi Note 7 Pro के लिए 10 आज चुका है का फिटाम पहले इसका 10 के उपर बेस्ट है अब बात करते हैं चेंजें की क्या देखनी को मिलता है तो पहले आपको About के सेस्टन में Secure T के अलावा आपको Factory Reset का Option नहीं देखनी को मिलता था यहांसे आप इसे है जो डिसेट कर सकते हो यहां पर एयरफोन का Option देखनी को मिलता है पाई वाले रोम के उपर और Android 10 के उपर Sound Effect का Option देखनी को मिलता है उन पर Service आपको Neighbor Hide करके Gestures Enable करने का Option मिलता है जबकि हमारा जो Android 10 वाला है उसके आपको Android 10 का Pulse और साथ इसे हाइट करने का और OK Google का भी आपको यहां पर Features मिलता है अगर आप यहां पर Corner से Enable करते हैं कुछ इस तरीके से तो तो अभी फिलाल इंट्रेट बंद है तो यह काम नहीं करेगा ठीक है और यहां पर आपको Android Pi वाले में कोई भी OK Google का Features देखनी को नहीं मिलता है एक छोटा सा डिफिरेंट देखनी को मिलेगा आपको Android 10 और Android Pi के बीच में महीं पर language support की बात करें तो इसका एक मैं screen shoot आपको provide कर दूँग अपने Telegram को चैनल पर यहां पर यह चिक कर पाओगे कि यह किन-किन language को है जो fully support करता है ऐसे बहुत कम language है आप देख सकते हो on screen आपको नजर आ रहा है तो अपन को मिलेगा तो यह पाई हो या फिर कोई अधर हो no matter अगर आप अवीज तक वीडियो वाच कर रहा है इसका बनलाओ आपको वीडियो के अंतर काफी जड़ा इंट्रेस्ट आ रहा है और यह वीडियो आपको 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 वाच करके बेनेफिट ले पाओगे अगर हम आज इसके कैलेंडर के उपर तो कैलेंडर आपको जो चाइना में ही देखनी को मिलता है बट इसे ठीक करने के लिए बस टिर्पल लाइन पर जाना है सेटिंग के और जाना है और यहाँ पर चाइनिच कैलेंडर का जो आप्सन है उसे आपको जो आफ कर दिना है यह हर एक फोन के इसमें भी expand देखने को मिल जाता है तो दोनों के अंदर सेम एनिमिशन देखने को मिलता है कलेंडर से regarding वह पर इसका जो MI Music Player है जहां पर आपको YouTube का वीडियो भी watch करने का feature मिल जाता है जो कि आप यहां पर देख सकते हो है जो कि मैंने आपको सो किया था स्टार्टिंग में वह अभी तक यहां पर इनेवल नहीं हुआ है तो में पर आपको देखने को नहीं मिलता है कि है यह भी एदर फगराव बिल्कुली लेटेश्ट है और यहां पर फोन की बात करें ताब देख पा रहे हो कि फॉन चेंज है जो कि बर्ड और तोर डिफेरेंट का है तो यहां पर रेडमी के Note 7 Pro को L1 का सपोर्ट है बट यह पिरी रूटेट रहता है तो यहां पर L3 का सपोर्ट मिलता है और 5 Pro को यहां पर यहां पर आप देखते हैं तो यहां पर आप देखने को मिलता है जिन में कोई भी चेंजिंग नहीं है काफी अचे तिर्गेस है जो काम करता है यहां पर हम इसके Net Safety की बात करें तो मैं इसमें सो कर देता हूं क्योंकि ओफिस्यल है तो एक में फिक्स रहेगा तो सभी में आपको फिक्स ही देहनी को मिलेगा तब उसमें Net नहीं है तो मैं आपको सो नहीं कर पाऊंगा तो यहां पर आप देख से तो कि आपको Net Safety बिल्कुली पास है तो आप बैंकिंग के एफ बगरा है जो यूज कर पाऊंगे लेकिन अगर आपको जो नो सिम डिडेक्सन वाली प्रॉलम आती है तो आप मुझे ज़रूर बताना टेलिग्राम ट्यूटर एक्स्टाग्राम कही तो मैं इसके उपर एक dedicated वीडियो दे दूगा अब बार्यातिक के performance जो कि most important होता है तो यह first build है MIY12 के उपर MIYroom की और से लेकिन यहां पर आपको performance थोई से down रहने को मिलता है जा आपको पास कोई साब वीडियो आइस है सब में performance गीरा हुआ है क्योंकि यहां पर 2-2 के आसप score आता है या फिर 20 का वह आ गया है 16,19,50 का तो यहां पर performance थोई से down है first build है चलेगा इतना हम ले सकते हैं उमीद करते कि next जो अपडेट आएगा उसमें performance को boost किया जाएगा वहां पर आप बाकिया दर आप features यूज कर सकते हो gcam यूज कर सकते हो कोई problem नहीं आने वाला है अब कि Note 7S दोनों पर यह काम करेगा MI6X, MI का Note 3, Redmi Note 3, बहुत साले लोग confused हो जाते हैं कि Redmi के Note 3 device के लिए लेकिन यह MI का Note 3 है, दोनों different devices है, MI का 8 Lite, Redmi का Note 5, जो कि Redmi का Note 5 और Note 5 Pro, यानि जिसका code ने wireded है उसके लिए यह काम करने वाला है, वहीं पर आपको MI Mix देखनी को मिल जाता है, उसके बाद MI6 है, MI9T या K20 Pro Redmi का, उसके बाद MI8, MI का Mix 2S, MI Mix 3, उसके बाद आपको मिलता है MI9, MI का Note 10 या CC 9 Pro, उसके बाद MI9 Lite या फिर CC 9, उसके बाद आपको MI9T और Redmi का K20, MI9SE, MI8 Pro, MI Max 3 और Redmi का Note 7 Pro, जो कि मैं यह device अभी फिलाल यूज कर रहा हूं, तो टोटल 20 devices हैं जिनक कोई यह अभी फिलाल सपोर्ट करता है, और पीछे आप देखें तो 10.0 है और कहीं कहीं पर आपको 9.0 देहनी को मिलेगा, तो यह इंडिकेट करता है कि आपको Android वर्जन कोन सा है, अगर 9 है तो आपको Android 9 मिलेगा, अगर 10 है तो आपको Android 10 मिलेगा, ठाई हो सो गाईज कि मैं यह ने कंप्लेट डीटेल दे दिया है, वीडियो पसंद आया हो, तक थमसब जरूर दे, और चैनल को सस्क्राइब परना ना भूले ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मिल सके, और कैमरे केंजर जेन डिवाइस को चेंज मिला था, उन्हीं चेंज देहनी को मिला यानि ओल्ड वाला ही कैमरे का यवी अभी तक देहनी को मिलता है, बाकि अधर डिवाइस हैच को, जबकि K20 और बाकि कुछ को जो अपग्रेड मिल चुका है, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, बाब बाई